नमस्कार, jkc Hindi tutorials में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है generative AI. Chat GPT, Google Bard, Microsoft Bing, ये सारी चीज़ें काफ़ी ट्रेंड कर रही हैं पिछले कुछ सात आठ महीनों से। इसके कुछ टॉप एग्जाम्पल्स आपने ट्राई किए होंगे या वीडियोस देखे होंगे, जैसे कि text summarization, programming code generation, image audio generation. Generative AI समझने से पहले हमें ये जानना होगा कि ai क्या है। ai का मतलब ये है कि हम किसी कंप्यूटर को या मशीन को ऐसे तैयार करें कि वो मनुष्य की अक्लमंदी जैसे कार्य कर सके। जैसे मनुष्य पढ़कर चीज़ें सीखता है, अपने आसपास की चीज़ें ऑब्जर्व करके, सुन के अपनी इंटेलिजेंस बढ़ाता है, वैसे ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में एक कंसेप्ट होता है सेल्फ लर्निंग, जिससे मशीन या कंप्यूटर सिस्टम्स अपने आसपास अवेलेबल डेटा से खुद को ट्रेन कर सकते हैं, अपनी इंटेलिजेंस बढ़ा सकते हैं, जिसके वजह से वो बेहतर डिसीजंस ले सके। इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं जैसे कि सेल्फ ड्राइविंग कार्स, जहां मशीन अपने आसपास का ट्रैफिक, स्पीड इत्यादि ये सब ध्यान में रखकर खुद की कार चलाती है, किसी ह्यूमन इनपुट की ज़रूरत नहीं है इसमें। दूसरा है आपके फ़ोन का फेस आईडी, जिससे आप फ़ोन अपना अनलॉक करते हो। अब देखते हैं ट्रेडिशनल ai और generative AI में डिफरेंसेस क्या है। ट्रेडिशनल ai आपके ट्रेन डेटा को समझता है, उसमें पैटर्न्स पहचानता है और आपके लिए प्रिडिक्शंस करता है कि क्या होना चाहिए आपका next response. Human like instructions को समझ के आपके लिए एक्शंस लेता है, जैसे गूगल असिस्टेंट को यूज़ करके आप रेस्टोरेंट में टेबल रिजर्व कर सकते हो। generative AI अपने ट्रेन डेटा से सीखता है और यूज़र अगर कुछ न्यू क्वेश्चन पूछे, वो मॉडल अपने इंटेलिजेंस से एक न्यू कंटेंट तैयार करके देता है। मान लो आपको अपने लिए एक डाइट प्लान चाहिए अपने हाइट, वेट और फूड ऑप्शंस के हिसाब से, तो अब हमारा generative AI मॉडल जिस पे वो ट्रेन हुआ है वो और आपके डिटेल्स, इन दोनों डेटा को मिला के आपके लिए एक कस्टमाइज्ड डाइट प्लान बना के दे देगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि ये एक फुल वीक का डाइट प्लान बना के दे दिया है इसने। कई ऐप्स हैं मार्केट में जो आपको डाइट प्लान बना के दे देते हैं, वो सजेस्ट करते हैं कि इतने कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, ये एक्सरसाइज होना चाहिए, बट ये इसके बियॉन्ड जाता है। जैसे कि आपने कहा कि आपको डाइट में हर रोज़ डिफरेंट डिनर ऑप्शन चाहिए, तो वो आपके लिए वैसा डाइट प्लान बना के दे देगा। आप इसको और भी फर्दर ट्राई कर सकते हो, जैसे कि ग्रोसरी लिस्ट बना के देना, इमेजेस जनरेट करना सब्जियों के लिए इत्यादि। अब आते हैं generative AI के Advantages पर। पहला है creative content generation. Creative content जैसे कि म्यूजिक, राइटिंग, आर्ट, इसमें ये टेक्नोलॉजी काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकती है। ऑटोमेशन एंड एफिशिएंसी, आपके जो रेपिटेटिव टास्क है वो आप ऑटोमेट कर सकते हैं। पर्सनलाइज्ड रिकमेंडेशन, जैसे हमने डाइट प्लान का देखा, वो भी एक सैम्पल है जिसके आपकी एफिशिएंसी बढ़ सकती है, तो आपका टाइम अच्छे से यूटिलाइज हो जाएगा और आप इनोवेशन पे काम कर सकते हैं।
Problem solving and better decision making, ये भी एडवांटेजेस है। Disadvantages में डेटा प्रिवेसी एंड सिक्योरिटी, आपका इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यूज़ हो सकता है मॉडल की ट्रेनिंग में। मिस इन्फॉर्मेशन या हेलुसिनेशंस, इस मॉडल के आउटपुट के कितने जेन्युइन आंसर्स हैं वो हमेशा एक सवाल रहता है। मिसयूज़, लोग इसका दुरुपयोग भी कर सकते हैं इसको फेक इन्फॉर्मेशन से ट्रेन करके, जैसे हमने रिसेंटली एक पॉलिटिशियन का फॉल्स न्यूज़ देखा था generative AI से। बायस, अगर हमने मॉडल को सपोज इंडिया के डेटा पे ट्रेन किया है और हम इसको यूएस का कुछ पूछ रहे हैं तो शायद अपना मॉडल वो रिजल्ट सही से ना दे पाए क्योंकि उसके पास उतनी लर्निंग के लिए मैटर ही नहीं है। और भी कहीं बायस होते हैं जैसे gender bias, racial bias. Resource and cost intensive, बहुत बड़े और महँगे मशीन्स लगते हैं इन मॉडल्स को बनाने में, उनको ट्रेन करने में, इवैल्यूएट करने में, फिर न्यू डेटा आता है तो उससे उसको फिर से ट्रेन करने में। और अगर एक साथ आपको चाहिए कि ये मॉडल सौ लोग एक साथ यूज़ कर सकते, तभी भी बहुत बड़े मशीन्स और बहुत महँगे मशीन्स रखते हैं कि वो हमेशा अवेलेबल रहे हर यूज़र के लिए। आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही और ट्यूटोरियल वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड हिट द बेल आइकॉन. धन्यवाद।